स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा सात का क्यूज़ अभ्यास, जो कि तीनों सब्जेक्ट्स का एक ही वीडियो के अंदर करेंगे स्टूडेंट्स। पहले गणित का सॉल्व करेंगे, फिर आपके सोशल साइंस का है, सामाजिक विज्ञान का, और फिर आपका हिंदी का है स्टूडेंट्स। तो हिंदी का भी हम इसी वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो एक साथ आपको तीनों सब्जेक्ट्स मिल जाएंगे एक ही वीडियो के अंदर, ताकि आप जल्दी से जल्दी सभी क्विज अभ्यास पूरे कर पाएँ। और साथ ही मैं आपको बता दूं, हमने आपके कार्य पुस्तिकाएँ अपलोड कर रही, मतलब चल रही हैं अपनी अपलोड, और हमने आपके बेसलाइन असेसमेंट भी अपलोड कर दिए हैं। अगर आप नहीं देखे हैं जरूर देखें स्टूडेंट। जो आपके एग्जाम होने वाले हैं बेसलाइन असेसमेंट, वह यही पेपर आने वाले हैं, तो आपको वह प्रारंभिक मूल्यांकन या बेसलाइन असेसमेंट पूरे कंप्लीट करने हैं, जिनकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर डायरेक्ट लिंक देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। एक पर्वत चढ़ते समय समुद्र तल से 1200 मीटर की ऊंचाई से शुरू करते हैं तो 400 मीटर और ऊपर चढ़ता है, तो समुद्र तल से दूरी कितनी हो गई स्टूडेंट्स? पहले 1200 था और 400 मीटर और ऊपर चला गया तो 1600 हो गया। एक पर्वत की चोटी समुद्र तल से 8000 मीटर ऊपर है, तो समुद्र से सबसे गहरे बिंदु की गहराई कितनी है? 10000। तो दोनों बिंदु के बीच में अंतर क्या हो जाएगा? दोनों को प्लस कर देंगे, 18000 अंतर हो जाएगा। अब देखिए, एक पनडुब्बी समुद्र तल से 300 मीटर नीचे चल रही है, यदि सतह से और दो ढाई सौ मीटर नीचे चली जाए तो पनडुब्बी समुद्र तल से कितने मीटर नीचे होगी? घटा दीजिए स्टूडेंट, 50 उत्तर आएगा। अब देखिए, एक शहर में तापमान था 35 और शाम को तापमान 6 डिग्री तक गिर जाता है। गिर जाता है का मतलब होता है उधर थोड़ी सी ठंडक बढ़ गई, तो हम घटा देंगे 35 में से 6, 29 डिग्री सेल्सियस उत्तर आ जाएगा। अतुल के पास है पिग्गी बैंक जिसमें 45 रुपये हैं। यदि वह 28 रुपये स्टेशनरी की कुछ सामग्री में खर्च करता है तब कितने रुपये बचेंगे? घटा दीजिए स्टूडेंट्स, 17 रुपये बचेंगे। वर्तमान में प्रीति की आयु 33 है, 8 वर्ष पहले प्रीति की आयु क्या थी? घटा दीजिए 8, 25 वर्ष। किसी कक्षा में एक छात्रा ने 20 अंक, 20 प्रश्नों की एक परीक्षा दी। परीक्षा का अंकन इस प्रकार था कि प्रत्येक सही पर एक अंक और गलत पर माइनस एक अंक मिलेगा। यदि इसने एक छात्र ने 16 प्रश्नों को सही किया और 4 प्रश्नों को गलत किया तो उसके कितने अंक प्राप्त होंगे? माइनस चार कर देंगे, क्योंकि ये प्लस सोलह है और माइनस चार कितने हो जाएंगे? 12। एक इमारत के भूत भूतल पर एक लिफ्ट लगी है। यह लिफ्ट पहले 8 तल ऊपर गई, फिर 3 तल नीचे आई, तो अब कौन से तल पर है? घटा दीजिए स्टूडेंट्स, पाँचवें पर है। एक स्थान की ऊंचाई समुद्र तल से 1800 मीटर है, एक अन्य स्थान की ऊंचाई 700 मीटर है, तो दोनों के बीच में अंतर क्या हो जाएगा स्टूडेंट? जोड़ देंगे, 2500 और। अब देखिए, बॉक्स ए में 21 क्रेयॉन और बॉक्स बी में 32 क्रेयॉन है, तो हमें तुलना करके बताना है कि बी की बॉक्स की तुलना में ए की तुलना में बी में कितने अधिक हैं। 11 अधिक हैं, घटा देंगे एक मनोरंजन पार्क में बारह सौ पचहत्तर वयस्क और आठ सौ पचहत्तर बच्चे हैं, कुल कितने हैं? जोड़ देंगे दोनों को इक्कीस सौ पचास। अब स्टूडेंट्स हम इसी वीडियो के अंदर करेंगे कक्षा सात में विषय सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस का क्यूज अभ्यास। तो स्टूडेंट्स अगर अभी तक आपने हमारा वीडियो लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो आप ज़रूर करें और साथ ही अपने दोस्तों को भी बताएं ताकि उनको भी पता चल सके। तो स्टूडेंट देखिए, आग्नेय शैल क्या होते हैं? कठोर और रवेदार होते हैं। निम्न में से कौन सी चट्टान का प्रमुख प्रकार नहीं है? मेंटल चट्टानें। पिघला हुआ मैग्मा पृथ्वी की क्रस्ट के अंदर गहराई तक ठंडा हो जाता है। इस प्रकार बनी ठोस चट्टानें क्या कहलाती है? अंतर्निर्मित आग्नेय चट्टानें। पृथ्वी की सबसे पतली परत कौन सी है? क्रस्ट है, सबसे ऊपरी परत जो होती है। जब आग्नेय और अवसादी चट्टानें गर्मी और दबाव के प्रभाव में आती है तो क्या होता है? कायंती चट्टान में बदल जाती हैं। पिघले हुए मैग्मा से चट्टानें बनती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? आग्नेय चट्टान। चट्टानें जिसमें जीवाश्म पाए जाते हैं उन्हें अवसादी चट्टान कहते हैं। संगमरमर किस प्रकार की चट्टान है? स्टूडेंट्स, ये कायंत्रिक चट्टान का रूप होती है। आग्नेय शैल कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं स्टूडेंट्स। कठोर शैलों का उपयोग किस लिए किया जाता है? सड़क बनाने के लिए, इमारत बनाने के लिए और घर बनाने के लिए। उपयुक्त सभी उत्तर हो जाएगा। कौन सी परत पर्पटी के नीचे तक होती है जो उनतीस सौ किलोमीटर तक गहराई तक फैली होती है? मेंटल उत्तर हो जाएगा स्टूडेंट्स। अब देखिए पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है? तिरसठ सौ इकहत्तर। अब करेंगे स्टूडेंट्स हम इसी वीडियो के अंदर आप ही की कक्षा का हिंदी का क्यूज अभ्यास। देखिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लाइक करना ना भूलें स्टूडेंट्स। हम पक्षी उन्मुक्त गगन के पिंजर बंद ना पाएंगे, गा पाएंगे। तो स्टूडेंट्स इसमें गगन आ जाएगा। कनक तालियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे, टकराकर उत्तर आएगा स्टूडेंट्स इसमें। हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे, भूखे प्यासे पीने वाले आ जाएंगे उत्तर। स्वर्ण संकला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूल जाएंगे, तो बंधन में उत्तर आएगा। बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुगनी पर के झूले, झूले उत्तर आ जाएगा। अगला देखिए, ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, नीले उत्तर आ जाएगा। हम पंछी उन्मुक्त गगन के कविता के लेखक हैं शिव मंगल सिंह सुमन। कविता में पक्षी कहाँ का जल पसंद करता है? नदी झरनों का जल। हम पक्षी उन्मुक्त गगन के पक्षी दुखी क्यों हैं? क्योंकि वे आसमान की ऊंचाई छूने में असमर्थ हैं। वे अनार के दाने रूपी तारों के चुगने में असमर्थ हैं। वे अपनी मर्जी से कहीं नहीं जा सकते। तो उपयुक्त सभी उत्तर हो जाएगा। पिंजरे में रहकर पक्षी क्या नहीं कर पा रहे हैं? गा नहीं पा रहे हैं। इस पहलवान को खाने के लिए दो केले देना ऊंट के मुंह में जीरा के समान है। ऊंट के मुंह में जीरा मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा? अधिक की जरूरत होने पर बहुत कम वस्तु देना। अध्यापक के जाते ही बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया। आसमान सिर पर उठाना मुहावरे का अर्थ होता है बहुत शोर करना।
तो स्टूडेंट, इस प्रकार था हमारा संपूर्ण वीडियो जिसमें हमने तीनों सब्जेक्ट सॉल्व किया है आपके लिए एक ही वीडियो के अंदर, ताकि आप जल्दी से जल्दी क्विज अभ्यास कर पाएँ। और साथ ही हमने आपकी कार्य पुस्तिकाएँ हिंदी, गणित और इंग्लिश की अपलोड कर दी हैं। अगर आप नहीं देखी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जरूर देखें स्टूडेंट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार जुड़े रहिए चैनल से। धन्यवाद।